नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रिंकू, आप देख रहे हैं रेगाफ्लिक इन्फो। पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आप किस तरीके से trading view में एक नया अकाउंट क्रिएट करेंगे और अपना यूज़र नेम किस तरीके से सेट करेंगे। पूरी डिटेल मैंने उस वीडियो में बताई थी, अकाउंट बनाने का पूरा प्रोसेस। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ आप trading view को किस तरीके से यूज करेंगे। इसमें वीडियो में जो टॉपिक्स हैं वो कौन-कौन से क्लियर होने वाले हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। जो टाइम फ्रेम है वो किस तरीके से आपको इंक्रीज करना होता है और डिक्रीज करना होता है, क्या होता है डिटेल में बताऊंगा। उसके बाद में जैसे अपन बोलते हैं कि शेयर मार्केट का इंडिया में टाइम ये है, क्योंकि वो तो ट्वेंटी फोर सेवन होता नहीं है, तो, तो ट्वेंटी फोर सेवन है, लेकिन यहाँ पे भी जो क्लोजिंग है, कैंडल क्लोजिंग, वो कितने बजे होती है वो जानेंगे। उसके बाद में कैंडल आखिर होती क्या है, किस तरीके से वर्क करती है वो जानेंगे। उसके बाद में जो कैंडल क्लोज होती है, मतलब जो ग्रीन क्लोज होती है या रेड क्लोज होती है, उसके बाद में जो चार्ट है उसको जूम आउट जूम इन, उसमें ड्राइंग कैसे करते हैं या फिर किसी चीज़ को हमको इंडिकेट कराना हो वो कैसे करते हैं। एंड जो टूल्स हैं उनके बारे में मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा सेपरेट, क्योंकि वो फिर छः सात मिनट का वीडियो हो जाएगा, यही दस बारह मिनट का हो जाएगा, I don't know कितना हो जाएगा, तो मैं नहीं चाहता कि बीस बाईस मिनट का वीडियो हो जाए। तो पार्ट बाय पार्ट आपको भी सीखने में अच्छा लगेगा और मुझे भी वीडियो बनाने में अच्छा लगेगा। देखिए इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना यार, लाइक नहीं करते हो कमेंट करके मुझे बताना कि वीडियो कैसा लगा। तो अभी वीडियो को शुरू करते हैं, ज़्यादा बोर नहीं करता आप लोगों को। तो वन बाय वन जो सारे टॉपिक्स हैं उनको मैं क्लियर करूंगा, ठीक है, बेसिक से लेके एडवांस तक। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। सो, मैंने यहाँ पे जो अपना trading view अकाउंट है उसको लॉगिन कर रखा है, जैसे कि आप देख सकते हैं। फर्स्ट लुक आपको ऐसा दिखेगा। मोबाइल है तो टेंशन करने की ज़रूरत नहीं है, क्रोम ब्राउज़र में ओपन करो और मोबाइल पे आप किस तरीके से इसको यूज़ करेंगे वो वीडियो भी मैं बहुत जल्दी लाऊंगा। पहले जो वेब सीरीज है वो एक बार कंप्लीट कर लें, यानी कि वेब पे, पीसी पे, ठीक है, उसके बाद मोबाइल वाला भी समझा दूंगा। सो, तीन लाइन पे क्लिक करके डेस्कटॉप रिक्वेस्ट साइट करोगे तो ऐसा ही होगा, और अगर मोबाइल है तो बस छोटी स्क्रीन में आपको दिखेंगे और कुछ ज़्यादा फर्क है नहीं, ठीक है। यहाँ पे ऑलरेडी जिन लोगों ने चार्ट बना रखे हैं वो क्या कहते हैं बिटकॉइन के बारे में, उनको क्या लगता है, तो वो चीज़ें आप यहाँ पे भी देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे कुछ बेसिक जो न्यूज़ है वो आप बोल सकते हो, यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाती है। यहाँ पे सिंपली आप अलर्ट भी सेट कर सकते हैं, न्यूज़ पढ़ सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं वो आपको यहाँ पे मिल जाएंगी, ठीक है। यहाँ पे आपको बहुत सारी चीज़ें मिलती है। अब आप चाहें तो डायरेक्ट यहाँ पे चार्ट पे क्लिक कर सकते हैं या फिर यहीं पे आप सिंपली सर्च कर सकते हैं किसी भी कॉइन को, ठीक है। अब जैसे मानो मैं आपको दो तरीके से बताता हूँ। पहले यहाँ चार्ट पे क्लिक कर लेता हूँ एक बार, ठीक है। मैंने यहाँ पे चार्ट पे क्लिक कर लिया। सो एक बार तो मैं ये इंडिकेटर हटा लेता हूँ। सो मैंने यहाँ पे इंडिकेटर हटा दिया है। आपका जो फ्रेश लुक होगा ना वो कुछ ऐसा आपको दिखाई देगा, ठीक है।
यहाँ पे देखो मेरा BTC USDT pair में है, मतलब मेरा यहाँ पे बिटकॉइन ओपन है USDT के पेयर में, ठीक है। यहाँ पे डी लिखा है, मतलब ये जो चार्ट मुझे दिखा रहा है ना, ये एक दिन का चार्ट मेरे सामने खुल के आया हुआ है, ठीक है। अब अगर मैं इसको चाहूँ तो कैसे ये एक दिन का चार्ट है इसको मैं दिन से घंटे में बदलूँ, तो ये जो दिन लिखा है ना इस पे आपको जस्ट क्लिक करना है। सो, यहाँ पे आप जैसे मानो मैं देखना चाहता हूँ 45 मिनट का चार्ट, तो मैंने 45 मिनट का चार्ट ओपन किया तो यहाँ पे जो 45 मिनट का चार्ट है वो ओपन हो चुका है। जैसे कि यहाँ पे यहाँ पे जो चार्ट है सिंपली वो यहाँ पे देख सकते हैं, ये 45 मिनट की जो कैंडल है वो हमारे सामने बन के आ चुकी है। अब मैं अगर इसको चार घंटे में कर लेता हूँ तो ये चार घंटे का जो क्या बोलते हैं टाइम फ्रेम वाली कैंडल है सिंपली वो यहाँ पे मेरे सामने बन के आ चुकी है। एक काम और करना, यहाँ पे आपको नीचे जो टाइम दिखता है ना इस पर एक बार आप क्लिक करना। इस पर क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, कोलकाता कर लेना है, ठीक है, इसका आप ध्यान रखना। सो आई होप आप ये समझ गए होंगे, ठीक है। अब मैंने पहले क्या किया था, चार्ट पे क्लिक किया था तो मेरे सामने ये ऐसा ओपन हुआ। इनको मैं बाद में धीरे धीरे आपको समझाऊंगा, उससे पहले थोड़ा सा वापस से मैं शुरू से इसको ओपन कर लेता हूँ, ठीक है, ताकि आपको कन्फ्यूजन ना हो। पहले मैंने यहाँ चार्ट पे क्लिक किया था, अब मैं आपको सर्च करके बताऊंगा। जो ये सर्च का आपको आइकन आ रहा है ना ये, अब जैसे मानो कि मुझे ना बिटकॉइन सर्च करना है तो मैं BTC लिखूंगा, शॉर्ट फॉर्म लिखना है। सो यहाँ पे मैं बिटकॉइन का जो शॉर्ट फॉर्म है वो लिख लेता हूँ BTC, ठीक है, BTC USDT, ठीक है। तो बिटकॉइन को मैं USDT में देखना चाहता हूँ, तो यहाँ पे लिखा हुआ आ गया बिटकॉइन USDT, ठीक है। यहाँ पे देखो और भी ऑप्शन आपको मिल जाते हैं स्टॉक का, ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं। आप इसको अगर क्रिप्टो में कर लोगे ना तो सिर्फ क्रिप्टो से रिलेटेड चीज़ें आपको वो शो करेगा। अब जैसे यहाँ पे तो अपना आ गया बिटकॉइन USDT pair में, यहाँ पे अपना सारा डिटेल आ जाता है। उसके बाद यहाँ देखो, यहाँ पे एक्सचेंज लिस्ट आती है, आप किस एक्सचेंज के ऊपर देखना चाहते हैं। ज़्यादातर जो भी यूजर्स देखते हैं या फिर खुद मैं देखता हूँ वो Binance पे देखता हूँ, ठीक है। सो यहाँ पे BTC का USDT pair अपन Binance का सेलेक्ट करेंगे तो एक बार जस्ट उस पर आपको क्लिक करना है और कुछ भी नहीं करना है, जस्ट वेट करना है, ठीक है। सो जैसे ही आप क्लिक करेंगे सो फर्स्ट जो लुक होगा वो आपके सामने कुछ ऐसा होगा, ठीक है। पहले जैसे मैंने बताया था वैसा ही आपके सामने सेम ओपन होगा, कुछ भी अलग नहीं है, ठीक है। अब यहाँ से आप जो ये कैंडल बन रही है ना, इनको एक फॉर्मेट चेंज कर सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ तक आपको बता ही दिया था कि आप अपने हिसाब से जो कैंडल है उसको देखना चाहते हैं कि कितने टाइम में ये कितना गिरा है, कितना क्या बढ़ा है, आप अपने हिसाब से इसको कस्टमाइज कर सकते हैं। उसके बाद में आप इनका लुक बदलना चाहते हैं इन कैंडल का, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे अपने हिसाब से जो आपको ना अच्छा लगता है सिंपली वो अपने हिसाब से आप यहाँ पे लाइन में कर सकते, जो आपको अच्छा लगे ना आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। लेकिन मुझे ये सब अच्छा नहीं लगता है, बाकी आप अपने हिसाब से देख ले। उसके बाद में यहाँ पे जो इंडिकेटर है इसके बारे में मैं बाद में अलग से सिंपली आपको बताऊंगा। उसके बाद में आप यहाँ पे जो अलर्ट है वो भी सेट कर सकते हैं, जो कि मैं नेक्स्ट वीडियो में एक आपको सेपरेटली बताऊंगा, जब ये जो टूल्स हैं इनके बारे में आपको एक्सप्लेन करूंगा। अब मान लीजिए कि यहाँ पे जो बिटकॉइन है उसका आपको चार्ट नहीं देखना, आपको बदलना है तो कैसे बदलेंगे, यहाँ पे BTC USDT लिखा है, इस पर जस्ट एक बार क्लिक करना है, ठीक है। जस्ट एक बार क्लिक किया, अपना क्रिप्टो यहाँ पे अपन ने सेलेक्ट कर रखा है। आपका अगर ऑल पे होगा तो भी टेंशन नहीं है, ठीक है। अब जैसे मानो मैं BNB का देखना चाहता हूँ तो BNB USDT, ठीक है। अगर आप USDT में नहीं देखना चाहते, BNB का BTC में देखना चाहते हैं तो BTC लिख देंगे, मतलब बिटकॉइन के पेयर में इसका जो भी प्राइस होगा वो आप एनालाइज कर सकते हैं। मैं यहाँ पे USDT कर लेता हूँ और Binance एक्सचेंज है सिंपली उसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। यानी सो यहाँ पे जो अभी BNB है उसका लाइव प्राइस आप देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे 297 पॉइंट के समथिंग चल रहा है। सो आप यहाँ पे पूरा उसका देख सकते हैं ए टू जेड, जो लाइव प्राइस है विद इन सेकंड के अंदर आप उसको ट्रैक कर सकते हैं, ठीक है। बहुत ज़्यादा ईजी है, कॉम्प्लिकेटेड बिल्कुल भी नहीं है। अब यहाँ पे जो देखो ये है ना लाल कैंडल है और ये ग्रीन कैंडल है, ठीक है। उससे पहले एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ, उससे पहले यहाँ अगर आप नीचे देखेंगे तो यहाँ पे आपको जो टाइम फ्रेम है ना वो आपको दिखाई देता है। अगेन मैं इसको चार आवर्स में कर लेता हूँ। देखो काफ़ी लोग एक कंफ्यूज और रहते हैं कि इसको एक दिन में देखें कि या चार आवर्स में देखें या फिर एक घंटे में देखें, दो घंटे में देखो। आप ये देखो कि उसका पिछले एक घंटे में परफॉर्मेंस कैसा था, उसके बलबूते पे आप कभी भी ट्रेड ना लें। एटलीस्ट जो मैं देखता हूँ खुद से वो चार घंटे का देखता हूँ कि चार घंटे में आखिर उसका परफॉर्मेंस कैसा है। अगर मैं फ्यूचर या फिर मार्जिन कोई भी ट्रेड करता हूँ तो मैं हमेशा चार घंटे का जो प्राइस है उसको लेके चलता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे देखो आप जिस भी कैंडल पे लेके जाओगे ना माउस का कर्सर या फिर मोबाइल में है तो उस पर जैसे ही क्लिक करोगे उसके बारे में इन्फो आएगा। जैसे कि ये जो कैंडल है सिंपली, ठीक है, ये 21 तारीख की है, टाइमिंग आप देख सकते हैं। ये देखो मैं 20 तारीख की है, अब ये 21 तारीख की यानी कि आज की है, ठीक है। टाइमिंग आप देखोगे ये भी आज की है और ये जो अभी बन रही है सिंपली वो अभी की है, फिलहाल की जो अभी प्राइस चल रहा है। वो बॉटम जो आया था वो आप बॉटम भी देख सकते हैं यहाँ पे। तो जो बॉटम था वो आप यहाँ देखेंगे कि बॉटम क्या था। अब यहाँ पे देखो कैंडल कैसे काम करती है समझिए। जैसे ये जो कैंडल है इसको पकड़ते हैं, ओके, ये जो कैंडल है, ठीक है, ये वाली कैंडल ये पकड़ लेते हैं। ये कैंडल कैसे समझाऊं मैं आपको, ओके ऐसा समझिए कि बायर है और जो सेलर है उनके बीच में झगड़ा हो रहा है, जो फाइट बोल सकते हैं हम, ठीक है। एक तरीके से समझिए जो बायर्स हैं और सेलर्स हैं उनके अंदर फाइट हो रही है कि भाई साहब मैं इतने में दूंगा और वो बोल रहा है कि भाई मैं इतने में खरीदूंगा। जैसे स्टॉक में आपने वो मूवी देखी हो, कौन सी थी वो, बुल रन या कुछ ऐसा था, मुझे याद ही नहीं आ रहा, भूल गया मैं। सो, उसमें जैसे वो लड़ते थे ना भाई साहब, गलत जैसे ही ओपन होता था तो जो भी ब्रोकर्स होते थे वो आपस में लड़ने लगते थे, भाई मैं इतने में खरीदूंगा, मैं इतने में खरीदूंगा। तो एक तरीके से समझिए कि ये तो जो बायर्स है ना, जो ग्रीन कैंडल होती है वो बायर्स की होती है, जो लाल होती है वो सेलर्स की होती है, मतलब वो धकेल रहे हैं नीचे की तरफ, वो सेल कर रहे हैं। और जितनी लंबी जो ये विग बनेगी, मतलब कैंडल बनेगी, मतलब सेलिंग प्रेशर उतना ही मोटा है। समझिए आप इस चीज़ को, I hope आप समझ रहे होंगे। और जो ये कैंडल क्लोज होती है उसका मैं एक फ़ोटो आपको दिखाता हूँ, ये किस तरीके से वर्क करती है। सिंपली जो कैंडल क्लोज होती है वो होती है साढ़े पाँच बजे ए एम, ठीक है। और जो कैंडल क्लोज होती है ग्रीन, वो जितना अप रहता है वहाँ पे होती है ऊपर। जैसे ये जो कैंडल है सपोज that ये, तो ये यहाँ पे क्लोज हुई है, ये वाली जो कैंडल है ना ये यहाँ क्लोज हुई है। लेकिन जो अपनी रेड कैंडल क्लोज होती है वो नीचे से होती है, शुरू तो ऊपर से होती है, लेकिन जो सेलिंग प्रेशर होता है वो उतना होता है कि भाई साहब उसको बिल्कुल बॉटम ला देते हैं। मतलब जो ग्रीन कैंडल होती है, जब अपनी ये कैंडल होती है ग्रीन जो बायर्स की होती है वो ऊपर क्लोज होती है 5:30, लेकिन जो रेड कैंडल होती है सेलर्स की वो नीचे से स्टार्ट होती है, क्योंकि उसको प्रेशर इतना होता है कि बेचारा वो नीचे आके पड़ जाता है। तो 5:30 ए एम को अपना जो कैंडल है वो रीसेट होता है, यानी कि एक नया दिन बनता है। जैसे अपना रात को 12 बजे होता है फिक्स, जैसे ही 12 बजेंगे सिंपली तो अपना जो नया दिन है वो बन जाएगा। जैसे आज 21 तारीख है तो 22 तारीख हो जाएगी। इसी तरीके से क्रिप्टो में जो ये कैंडल बनती है वो 5:30 ए एम बनती है, जैसे कि स्टॉक का जो भी टाइम होता है उस हिसाब से, ठीक है। तो ये जो कैंडल का टाइम है सिंपली वो क्लियर हो गया। उसके बाद में बात करें कि जो कैंडल है वो कैसे वर्क करती है, तो शायद मैंने ये ऑलरेडी बता दिया। बायर और सेलर के ऊपर डिपेंड करता है। जो ग्रीन कैंडल होती है वो बायर्स बनाते हैं और जो रेड कैंडल बनती है वो सेलर्स बनाते हैं, बस इतना है, ठीक है। उसके बाद में सिंपली जो चार्ट है इसको आप अगर माउस का बीच, बीच का बटन है उससे स्क्रॉल करेंगे तो ये ऐसे छोटा बड़ा हो जाएगा, और अगर आप मोबाइल से भी हैं तो ऐसे पकड़ के स्क्रॉल करना सिंपली, तो आप इसको ना मूव कर पाओगे ईजी, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे जो टूल्स हैं ये तो बहुत सारे टूल्स हैं, एक <laughs> वीडियो में क्लियर करूँगा, बट फिर भी मैं थोड़ा मोड़ा बता देता हूँ। आप यहाँ पे अपने हिसाब से ऐसे लाइन ड्रॉ कर सकते हैं, थोड़ा सा एनालाइज कर सकते हैं, लेकिन आप ये नहीं है कि भाई मैंने बता दिया और आप सीख गए, नहीं, आपको प्रैक्टिस तो करनी ही पड़ेगी। या ब्रूस है, अगर आप किसी चीज़ को ऐसे इंटीग्रेट करना चाहते हैं तो इंटीग्रेट कर सकते हैं। फिर मैं इसको यहाँ पे डिलीट करना चाहता हूँ सपोज that, तो यहाँ से ऐसे डिलीट भी कर सकता हूँ, या फिर कंट्रोल जेड क्लिक करेंगे तो वो बैक हो जाएगा, ठीक है। आप किसी चीज़ को अगर इंटीग्रेट करना चाहते हैं तो इस तरीके से ऐसे कुछ भी ड्राइंग लाइक बना सकते हैं। बाकी मैं एक वीडियो में सेपरेटली इनको क्लियर करूंगा। सिंपली जितने भी मैंने वीडियो में आपको टॉपिक बताए थे वो तो आपके मैंने क्लियर कर ही दिए हैं। सो, इस तरीके से आप किसी भी कॉइन का trading view पे सिंपली जो चार्ट है वो एनालाइज कर सकते हैं। बहुत ईजी है, बिल्कुल भी कॉम्प्लिकेटेड नहीं है।
नेक्स्ट वीडियो जो होगा वो होगा टूल्स के बारे में, और जो इंडिकेटर है उसको भी आई थिंक मैं इसी में इंक्लूड कर दूंगा। फिर अलग से जो इंडिकेटर है वो भी मैं आपको जो इंक्लूड है वो कैसे करते हैं, मतलब इनको इंटीग्रेट कैसे करते हैं, यहाँ पे ऐड डिलीट कैसे करते हैं, वो सारी चीज़ें ना मैं आपको बहुत डीप में क्लियर करने वाला हूँ। आई होप कि आप सभी को वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने सभी दोस्तों के साथ। मैं मिलूंगा एक और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।